Welcome back. इस वीडियो में हम एक नया एड सेटअप करने वाले हैं जिसमें मेरा एक इंग्लिश स्पीकिंग का कोर्स है और उसको मैं प्रमोट करने वाला हूं। तो देखिए क्या-क्या होता है, कैसे-कैसे होता है। तो सबसे पहले जो हमारा जो फेसबुक एड्स मैनेजर है, इसके अंदर एक होता है इवेंट्स मैनेजर। हम इवेंट्स मैनेजर में जाएंगे और यहाँ मैं अपनी वेबसाइट खोल लेता हूँ और जिस कोर्स को प्रमोट करने वाले हैं उसका जो यूआरएल है हम लेते हैं। उसका यूआरएल है, ये कोर्स है live spoken English class daily. अगर आप भी इम्प्रूव करना चाहते हैं अपनी स्पोकन इंग्लिश तो you can also join this. और ये है यूआरएल। तो बेसिकली हमें सिर्फ इतने यूआरएल की ज़रूरत है। हम फेसबुक को बताएंगे कि जिस यूआरएल में लाइव इंग्लिश क्लास हो, जिस यूआरएल में लाइव इंग्लिश क्लास हो, उस पर आप जो है हाँ ट्रैफिक को वो करो, ट्रैक करो प्रॉपरली और उसका डेटा कलेक्ट करो कि कितने कितने लोग उस पर आए। तो ये है, यहाँ पर हमने वो नाम पूछ रहा है कि नाम क्या है आपके कस्टम कन्वर्जन का, इसको कस्टम कन्वर्जन कहते हैं। डिस्क्रिप्शन क्या है, तो सब सेम ही रख सकते हैं। और लाइव इंग्लिश क्लास यानी यूआरएल में contains, URL contains this live English class, तो आ, हमें पता चलता रहेगा कितने सारे लोग आए। एफबी का जो पिक्सेल है, फेसबुक का पिक्सेल है, मेटा का जो पिक्सेल है, वो लगा हुआ है हमारी वेबसाइट पर और अब हमने कस्टम कन्वर्जन में ये मेंशन कर दिया, तो कितने लोग आए ये अब प्रॉपर ट्रैक करेगा। ये क्यों ज़रूरी है? एक तो डेटा के लिए ज़रूरी है कि कहाँ से कितने लोग आए ये पता चलना ज़रूरी है। दूसरा, जब आप रीटारगेटिंग करेंगे तो इसके ऊपर आए हुए लोगों को ही फेसबुक रीटारगेट करेगा। इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ज़्यादातर facebook ads के कोर्सेज में ये शुरू में नहीं बताई जाती बात और बड़ा कन्फ्यूजन हो जाती है। तो आपको किसी भी पेज के ऊपर ट्रैफिक आ रहा है, इंपॉर्टेंट पेज के ऊपर, तो वो कस्टम कन्वर्जन में आपको सेट करके रखना है, क्योंकि उन्हीं लोगों को तो रीटारगेट करना है आगे चल के। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। तो हम इसको रिफ्रेश करके देखते हैं एक बार। तो अभी तो लाइव इंग्लिश क्लास पे कोई ट्रैफिक नहीं है और ये ग्रीन भी नहीं है, ग्रे कलर का जो डॉट आ रहा है, और हमने इसको एक बार रिफ्रेश कर दिया, यानी इसके ऊपर ट्रैफिक आ गया। अब हम इसको एक रिफ्रेश करके देखते हैं तो ये ग्रीन होता है कि नहीं होता है यहाँ पर लाइव इंग्लिश क्लास। तो लाइव इंग्लिश क्लास ग्रीन हो गया है, यानी जो हमारा कस्टम कन्वर्जन है एकदम बढ़िया से काम कर रहा है। अब इस कोर्स को हम क्या कर रहे हैं, बेच रहे हैं। तो कोर्स की कीमत है नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे। जब इस कोर्स को कोई बंदा खरीद लेगा, राइट, तो उसकी स्थिति कैसी होगी वो मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। उसके लिए मुझे एक नया ब्राउज़र खोलना पड़ेगा।
तो डैशबोर्ड में जाके पहले इसका जो प्राइस है वो फ्री कर देते हैं, क्योंकि मैं खुद ही ख़रीदूँगा तो अच्छा सा नहीं लगेगा अभी फ़िलहाल। <laughs> तो थोड़ी देर के लिए ट्यूटोरियल, इस कोर्स को, इस वीडियो को रिकॉर्ड करने के पर्पज़ के लिए हम जो इसका प्राइसिंग है एक फ्री ऐड कर देते हैं, फ्री ऐड। तो फ्री मैंने ऐड किया है और अब मैं जा रहा हूँ दूसरी आईडी पे और यहाँ से हम इंग्लिश का कोर्स ख़रीदने वाले हैं। ये कोर्स है जो नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे में, ये शायद इनके पास पहले से ही है। तो सबसे पहले तो मैं प्राइसिंग हटा देता हूँ, इतनी देर में कोई ख़रीद लेगा तो दिक्कत हो जाएगी। ठीक है, तो इनके पास वो पहले से ही है, इस आईडी के पास वो कोर्स। तो इसको स्टार्ट करते हैं कि जब बंदा इस कोर्स को ख़रीद लेता है, इसके अंदर आ जाता है, तो इसका जो यूआरएल है, तो ये कुछ यूआरएल इसका ऐसा दिखता है, ये आईडी सी दिखती है और टेक लिखा होता है। यानी जब बंदा पेड करके कोर्स के अंदर आ जाता है तो एक आईडी होती है और एक टेक होता है। तो इसको हम कॉपी कर लेंगे और फिर जाएंगे हम फेसबुक में और फिर से एक कस्टम कन्वर्जन Create करेंगे कि भैया live English class paid, paid, paid कितने बंदे हो गए, वो ख़रीदने के बाद ही जाएंगे वो वहाँ पर। लाइव इंग्लिश क्लास पेड बंदे वो कब माने जाएंगे पेड, जब वो यहाँ पर पहुँच जाएंगे, इस कंटेंट आईडी और टेक पर पहुँच जाएंगे। या वही पहुँच सकता है जिसने कोर्स खरीद लिया हो, चाहे वो एक रुपये में ख़रीदा हो, चाहे पचास हज़ार में, चाहे फ्री में, चाहे डिस्काउंट पर, बट ख़रीदने के बाद ही वो यहाँ पर पहुँच सकता है। तो ये Create कर दिया हमने। अब बोल रहा है कि ये वाला कन्वर्जन आपका पहले से Create हो रखा है। चलिए उसे भी देख लेते हैं एक बार रिफ्रेश करके। कई बार हमने कर दिए होते हैं कन्वर्जन्स Create, तो एक बार फटाफट से रिफ्रेश करते हैं चीज़ों को। तो हम जा रहे हैं कस्टम कन्वर्जन्स में और इंग्लिश टेक, ये इंग्लिश टेक जो है पहले से ही कन्वर्जन बना हुआ है, राइट। तो लाइव इंग्लिश टेक पर भी कन्वर्जन बना हुआ है। इसको एक बार खोल के देख लेते हैं कि जो हम चाह रहे थे वही है। कोर्सेज टेक देख रहे हो आप, बना हुआ है जो आईडी हम देना चाह रहे थे। और इंग्लिश टेक में क्या है, इसमें बिना कोर्सेज के टेक के साथ बना हुआ है, यानी जहाँ इस पर जो ट्रैफिक आएगा वो दूसरे वाले पे आएगा, नहीं बराबर आने वाला है ट्रैफिक दोनों पे। इस पे एक आएगा तो इस पे आएगा, सेम है एक्चुअली। ओके, तो ग्रेट। अब हमारे दोनों यूआरएल पर हमने कन्वर्जन Create कर दिया है कि पहले लैंडिंग पेज पे आएगा लाइव इंग्लिश क्लास पे, उसे भी ट्रैक करो कि लैंडिंग पेज पे कितना ट्रैफिक आया, फिर उसमें से पेड स्टूडेंट्स कितने बने उसको भी ट्रैक करो। लैंडिंग पेज पे लाइव इंग्लिश क्लास पे मानिए सौ लोग आए, बट खरीदने वाले कितने थे, एक। तो हम उन सौ लोगों को दोबारा टारगेट करेंगे आगे चल के रीटारगेटिंग में। चलिए अब हमारे कन्वर्जन सेट है, अब हम फटाफट से ऐड सेटअप कर देते हैं, एड्स मैनेजर।
अभी मैं इस ऐड को चलाने के लिए क्या कर रहा हूँ, वेबसाइट पर ट्रैफिक लाने वाला हूँ, क्योंकि बेसिकली मैं जो है रीटारगेटिंग ऐड चलाने वाला हूँ। जो लोग इंटरेस्टेड हैं उनको बार बार अपना ऐड दिखाने वाला हूँ। तो Create पे क्लिक करते हैं अपन लोग। Create पे क्लिक करने के बाद हमें क्लिक करना है ट्रैफिक के ऊपर। ट्रैफिक के ऊपर क्लिक करते हैं तो लिंक क्लिक्स मिलते हैं हमें, लैंडिंग पेज को लोग देखने आते हैं, मैसेंजर और व्हाट्सएप पे मैसेज भेज सकते हैं, कॉल्स कर सकते हैं। इतने सारे ऑप्शन होते हैं हमारे ट्रैफिक में। अवेयरनेस में क्या क्या ऑप्शन होते हैं, रीच मिल जाती है, लोग हमारे ब्रांड को जान जाते हैं, वीडियोस देख लेते हैं, स्टोर लोकेशन की अवेयरनेस हो जाती है। एंगेजमेंट में क्या क्या हो जाता है, मैसेंजर, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप पर लोग मैसेज भेज सकते हैं, आपके वीडियो को देख सकते हैं, पोस्ट के साथ समय बिता सकते हैं, बोले तो एंगेजमेंट। कन्वर्जेंस भी हो सकते हैं, यानी बिक भी सकता है। लीड्स में क्या होता है, आपके पास लीड्स आती हैं इंस्टेंट फॉर्म से, जो फेसबुक का फॉर्म होता है, मैसेंजर से लीड आती है, कन्वर्जेंस भी होते हैं और कॉल्स भी आती हैं। ऐप प्रमोशन में आपका ऐप प्रमोशन होता है, सेल्स में आपके कन्वर्जेंस होते हैं और सेल्स होती है, कॉल्स भी आ सकती हैं, मैसेजेस भी आ सकते हैं। बट हम क्या चाहते हैं इस समय, ट्रैफिक, कि हमारे लैंडिंग पेज को लोग ज़्यादा से ज़्यादा देखें। तो लैंडिंग पेज को ज़्यादा से ज़्यादा देखें, वो ट्रैफिक में ही है। तो आगे कंटिन्यू कर देते हैं फटाफट से। और यहाँ पर लिख देते हैं हम live English class traffic campaign. हम चाहते हैं इस पर ज़्यादा से ज़्यादा ट्रैफिक आ जाए। <clears throat> तो ऑप्शन टाइप हमारा ऑप्शन है, कैंपेन टाइप हमारा जो है ट्रैफिक है। ए बी टेस्ट मैं नहीं कर रहा हूँ, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस है शायद इसलिए, बट करना चाहिए। बजट जो है कैंपेन का वो हम रख लेते हैं फटाफट से हज़ार रुपये डेली। हज़ार रुपये डेली का हमने बजट रख लिया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट। ज़्यादा भी बजट रख सकते हैं आप, कम भी रख सकते हैं, वो आपकी बजट के ऊपर है, राइट। बट मेरे को ना ट्रैफिक के फटाफट से डेटा चाहिए, तो वो डेटा हमें आएगा। वेबसाइट, तो हमने यहाँ पर वेबसाइट जो है मेंशन कर दिया है, वेबसाइट के ऊपर ट्रैफिक आ जाए। और उसके बाद जो ऐड है वो हम पूरे इंडिया में नहीं चलाना चाहते, हम सिर्फ उनको इंग्लिश सिखाना चाहते हैं जिनको जिनको हिंदी आती है। तो उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, भाई इंग्लिश सिखानी है तो उन्हीं को सिखाएंगे ना जिनको हिंदी आती है। हिंदी से इंग्लिश सिखाते हैं हम लोग, हमको और कुछ नहीं आता है, स्पेनिश या कन्नड़ वन्नड़ नहीं आता है। राजस्थान, राजस्थान, यहाँ से हम अपनी जो लोकेशंस हैं वो टारगेट कर रहे हैं। महाराष्ट्र में भी लोग हिंदी बोलते हैं, हाँ, तो उनको भी हम टारगेट कर लेते हैं महाराष्ट्र। और गुजरात, गुजरात इंडिया को भी सिलेक्ट कर लिया हमने, बिहार को भी सिलेक्ट कर लेते हैं। और हम झारखंड को भी सिलेक्ट करते हैं। तो ऑनलाइन क्लास है ना, तो कोई कहीं से भी आ सकता है। छत्तीसगढ़ को भी सिलेक्ट करते हैं, पंजाब को भी सिलेक्ट करते हैं, उसके बाद चंडीगढ़ को सिलेक्ट करते हैं, चंडी चंडीगढ़ चंडीगढ़ को भी सिलेक्ट करते हैं। दिल्ली तो रह गई, सबसे ज़्यादा स्टूडेंट दिल्ली से आने वाले हैं, राइट। हिमाचल प्रदेश को भी ले लेते हैं। तो कोई लोकेशन रह गई या नहीं रही? एक बार हम फटाफट से क्या करते हैं ना, मैप ही देख लेते हैं, इंडिया मैप। तो मैप पे ही जाके देखते हैं डायरेक्ट, भूल जाते हैं कोई कोई चीज़ तो हमें ज़रूर अपने आप को। मध्य प्रदेश हमने लिख लिया है, उड़ीसा ले सकते हैं भाई हम, उड़ीसा ले सकते हैं हम। उड़ीसा में भी लोग हिंदी बोलते हैं, उड़ीसा हो गया। और मध्य प्रदेश हमने ले लिया था, महाराष्ट्र हमने ले लिया है, बिहार हमने ले लिया, उत्तर प्रदेश ले लिया, राजस्थान ले लिया, पंजाब, उत्तराखंड रह गया भाई, तो आपको उत्तराखंड भी लेना है। उत्तराखंड, उत्तराखंड वाले बुरा मान जाएंगे। तो देखिए हमने बिहार लिया है, चंडी हटा देते हैं, बिहार लिया है, चंडीगढ़ है, छत्तीसगढ़ है, दिल्ली है, गुजरात है, हरियाणा है, हिमाचल प्रदेश है, झारखंड, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड। तो हमने क्या है ना, हिंदी जितने भी बोलने वाले राज्य हैं वो ले लिए हैं। हम चाहें तो पाकिस्तान में भी जा सकते हैं, वो भी लगभग हिंदी से ही बोलते हैं, तो बट उतना हम जानी जाना नहीं चाहते, शायद हमारे पेमेंट वगैरह अलाउ ना करें। और इतना ही बहुत है, अपना ही देश गजब बहुत बड़ा है, तो हमने ये ले लिया है। और जो हमारे ऑडियंस देखो कितना आ रहा है भाई साहब, हज़ार, दस हज़ार, लाख, दस लाख, करोड़, तेईस करोड़, तेईस करोड़ तो आएगा ही, बढ़िया बात है, सीधी सी बात है। अब कौन से लोग इंग्लिश सीखना चाहते हैं? तो भैया अठारह से तीस साल के लोग ही हैं जिनके अंदर ज़्यादा जोश होता है इंग्लिश सीखने का। अठारह से पैंतीस कर लेते हैं, चलो अठारह से पैंतीस के लोग। तो अब देखो अभी बहुत सारा था, तो हज़ार, दस हज़ार, लाख, दस लाख, करोड़, अट्ठारह करोड़ की जनसंख्या है अभी भी। तो ऐसा है ना, मतलब बहुत बड़ा ऑडियंस है और अपना बजट बहुत कम है, तो थोड़ा सा कम कर सकते हैं हम। देखो इसमें से क्या हटा सकते हैं हम, उड़ीसा हटा सकते हैं फ़िलहाल, और गुजरात हटा सकते हैं हम। अब उठा हटाने की बात इसलिए आई है ना कि अपना जो बजट है वो उतना ज़्यादा नहीं है, तो हमने जो जो उसमें सिलेक्ट तो कर लिया सब कुछ। हिमाचल प्रदेश को हटा सकते हैं, अभी हमारा उतना बजट नहीं है, तो उत्तराखंड को भी हटा सकते हैं, झारखंड, छत्तीसगढ़ तो बहुत लोग सीखने वाले आते हैं, पंजाब हटा सकते हैं, थोड़ा सा डिफरेंट है। तो भाई अभी इतना ही ठीक है, ठीक है। तो अभी भी क्या है, तेरह करोड़ चौरानवे लाख का ऑडियंस है, तो अभी इस ऑडियंस में फ़िल्टर लगेगा ऑल जेंडर्स, तो जेंडर्स की कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी आओ सीखने। और यहाँ पर हम चाहते हैं कि जो इंग्लिश सीखना चाहते हैं वो लोग आएँ।
इंग्लिश लैंग्वेज में जिसका इंटरेस्ट है वो आए। तो अब तेरह करोड़ थे, अब दो करोड़ उनचास लाख हो गए। तेरह करोड़ से दो करोड़ उनचास लाख, यानी सीधा सीधा जो इंटरेस्ट है ना वो वो हो गया। अब हम चाहते हैं कि इंग्लिश लैंग्वेज के अलावा ना उनका करियर में भी इंटरेस्ट हो, यानी इंग्लिश में भी इंटरेस्ट हो और करियर के भी अंदर इंटरेस्ट हो। तो अब एक करोड़ अड़सठ लाख रह गए, राइट। पहले तेरह करोड़ थे, फिर तीन करोड़ हुए, अब डेढ़ करोड़। हम चाहते हैं अभी और चीज़ों के फ़िल्टर भी लगाएं। तो स्पेंड, जो लोग पैसे खर्च करते हों या फिर शॉपिंग करते हों, ऐसे लोगों को हम टारगेट करेंगे। शॉपिंग एंगेज्ड शॉपर्स, तो जो लोग फटाफट शॉपिंग करते हैं, शॉपिंग में एंगेज्ड रहते हैं, ऐसे लोगों को हम कर रहे हैं टारगेट। तो अब हो गया हमारे पचपन लाख, अभी भी थोड़ा सा ज़्यादा है, तो देखते हैं अगर कोई और फिल्टर मिल जाए तो। दूसरा फिल्टर क्या हो सकता है, थोड़ा अब यहाँ से सलाह ले लेते हैं कि जो लोग पैसा कमाना चाहते हैं, राइट, पैसा कमाना चाहते हैं, ऐसे लोगों को अपन टारगेट करना चाहते हैं। भाई जो लोग पैसा नहीं कमाना चाहते ना, उनसे तो फिर मतलब ही क्या अपना मेकिंग मनी, जो पैसा कमाना चाहते हैं। अब देखिए सीधा सीधा ग्यारह लाख ट्रैफिक हो गया। हम सीधा तेरह करोड़ से ग्यारह लाख पर ले आए अपने ट्रैफिक को, तो ग्यारह लाख का जो ट्रैफिक है वो हो चुका है। अब हमारा जो हज़ार रुपये का ऐड है और ये ट्रैफिक ऐड है, अब एकदम फर्स्ट क्लास ऐड है ये, अब कोई दिक्कत नहीं है इसमें। इंग्लिश वाले बंदे हैं जिनका इंटरेस्ट करियर में है, जो पैसे भी खर्च करते हैं और पैसा बनाने में भी इंटरेस्टेड है, ऐसे लोग चाहिए हमें। और ये चारों कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए। And must also match, and must also match, and match नहीं, एंड में तो मतलब ये भी हो ये भी हो सब आ जाओ, नहीं। हमने चार फिल्टर लगाए बड़े वाले। फिल्टर तो बहुत हैं, अठारह से पैंतीस का भी फिल्टर है, लोकेशंस के फिल्टर हैं, फिर उसके बाद ये चार फिल्टर हैं कि बंदा इंग्लिश भी सीखना चाहता हो, बंदा करियर में भी इंटरेस्ट हो, शॉपिंग भी खूब दबा के करता हो और पैसे भी कमाना चाहता हो। बिल्कुल सही ऑडियंस पकड़ा हमने, राइट। तो इसको हम सेव कर सकते हैं, सेव दिस ऑडियंस, यहाँ पे बोल सकते हैं इंग्लिश लर्नर्स। इंग्लिश लर्नर्स का हमने ये ऑडियंस बना दिया है। तो ये हमारा जो है ऑडियंस यहाँ पर सेट हो गया है। तो नंबर वन पहला था हमारा कैंपेन। कैंपेन में हमने नाम किया था सेट, ट्रैफिक सेट किया था और बजट अपना हज़ार रुपये डेली का लगाया था। और एड सेट के अंदर हमने क्या लगाया है, वेबसाइट चूज़ की है, वेबसाइट के ऊपर ट्रैफिक आना है और डेट अभी हमने कोई एंड डेट नहीं चूज़ करी, चलते रहे ऐड हमारा फ़िलहाल, बट हम इसको जल्दी बंद कर देंगे क्योंकि हमें वेबसाइट के ऊपर ट्रैफिक लाना है, बस बंद कर देना है फिर इस ऐड को या फिर कम कर देना है। उसके बाद हमने स्टेट्स चूज़ की हैं, फिर हमने अपना एज ग्रुप, फिर चार फिल्टर लगाए हैं। तो ये हमने ऑडियंस जो है इस पेज पर अपना सेट किया है। नेक्स्ट चलते हैं आगे।
इस पेज पर वो पूछ रहा है कि आपको ऐड कौन से पेज पर लाना है, तो मैं ऐड हमेशा अपने ही पेज पर चलाता हूँ, सुनील चौधरी वाले पेज पर, राइट, जिस पर फोर्टीन थाउजेंड फॉलोअर्स ऑलरेडी हैं। मेरा इंस्टाग्राम भी है, सुनील टाइम्स कनेक्टेड है, उसके ऊपर ऐड जाएगा। अब वो पूछ रहा है कि आप ऐड बनाना चाहते हो कि एग्जिस्टिंग पोस्ट इस्तेमाल करना चाहते हो, तो हम एग्जिस्टिंग पोस्ट को इस्तेमाल करना चाहते हैं। हमने ऑलरेडी एक पोस्ट बना के रखी है, वो भी मैं दिखा देता हूँ आपको। आप ऑलरेडी एक पोस्ट बना सकते हो या फिर एक नई आ, नया ऐड भी बना सकते हो, बट हमने वो थोड़ा सा किया है काम। उसका रीज़न है कि अगर इसी पे लोग आएंगे तो लाइक वाइक भी करेंगे, तो थोड़ा सा ना देखने वालों को आगे चल के भी इम्प्रेशन पड़ने वाला है कि हाँ भाई इनके पोस्ट के ऊपर लाइक भी आ रहे हैं और कमेंट्स भी आ रहे हैं। तो हर चीज़ को मार्केटिंग को ध्यान में रखना चाहिए। तो यहाँ पर हमने क्या किया है, एक पोस्ट बनाई है, ये पोस्ट बनाई है जिसका नाम है गजब ऑफ़र, गजब ऑफ़र। बट ये थोड़ी सी कम ठीक लग रही है मुझे, तो इसको हम फटाफट से जाके एडिट करेंगे, थोड़ी सी सुंदर बनाएंगे। कैसे बनाएंगे सुंदर, हमने ऑलरेडी बनाया है कुछ। वन टू इम्प्रूव, एक पोस्ट बनाई तो थी हमने, फटाफट से देखते हैं कहाँ गई। बनाई तो थी, यहाँ बनाई थी। तो इसको हम कॉपी करते हैं और इसको हम अपने पेज पे बनाते हैं, पेज पे। तो यहाँ से हम पेज वगैरह अपने स्विच कर सकते हैं हमेशा। बनी हुई है पोस्ट, इसको हम एडिट कर देते हैं। एडिट पोस्ट हमने किया और यहाँ कंट्रोल ए कंट्रोल we, तो जो पोस्ट हमने वो बनाई थी वो यहाँ पर पेस्ट हो गई। अगर आप स्पेस देना चाहते हो तो यहाँ से दे सकते हैं, और यूआरएल को आप चेक कर सकते हैं कि ये शायद गलत हो गया होगा, तो दोबारा से हम यूआरएल डाल देते हैं जिससे कि गलती ना हो। भैया गलती ना हो क्योंकि पैसे खर्च हो रहे हैं, हो जाती हैं गलतियाँ, वो सब ठीक है, बट अगर ना हो तो ही बेटर है। तो ये यूआरएल है जिसके ऊपर हमें ट्रैफिक चाहिए, तो वो हमने यहाँ पर लिख दिया, क्लिक बिलो टू ज्वाइन। तो ये हमारी पोस्ट बन गई, सेव कर दिया। सेव करने के बाद दोबारा एक बार देखेंगे, देखिए ऑडिट करना ज़रूरी है। फिर से दोबारा देखेंगे एक बार इस पोस्ट को हम कि कोई गलती तो नहीं हो गई हमसे। तो want to improve speaking English communication, गजब ऑफर, गजब ऑफर को हम थोड़ा नीचे ला सकते हैं, गजब ऑफर, पा नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे फीस है, कैशबैक नौ हज़ार है, क्लिक बिलो टू ज्वाइन है, कीवर्ड्स हैं और नीचे टर्म्स एंड कंडीशंस भी लिखी हैं। Per day attendance gives cashback of rupees hundred, ninety classes are counted from joining date. Joining date, awesome, save, perfect है। अब हम जाएंगे अपने ऐड पर और ये आपसे पूछेगा कि सिलेक्ट कीजिए पोस्ट। तो ये जो पोस्ट है इसको हम थोड़ा सा रिफ्रेश कर लेते हैं अपने को, क्योंकि हमने एडिट वेडिट किए हैं। यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे पोस्ट। अब जो एडिट किया हुआ कंटेंट है वो आ गया है, इसको कंटिन्यू कर लेते हैं। तो वही पोस्ट अब सब जगह यहाँ दिखने लगेगी, इंस्टाग्राम, फेसबुक, सब जगह। ऐड बटन कर सकते हैं, लर्न मोर, या फिर कोई बढ़िया सा और देख लेते हैं, गेट ऑफर। ऑफर है ना ये तो, और ऑफर है कि मतलब नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये फ़ीस दीजिए, क्लासेज अटेंड कीजिए और अपनी फ़ीस वापस लीजिए। जो इंग्लिश सीखी वो तो सीखी, वो तो है ही, सीखना तो रहेगा ही। तो आपने अपना यहाँ पर लिंक लगा दिया गेट ऑफर, जो कि यहाँ पे दिखेगा बटन में गेट ऑफर, राइट। उसके बाद वेबसाइट इवेंट्स हैं, फेसबुक पिक्सल उसको प्रॉपर ट्रैक कर रहा है, ग्रीन कलर का यहाँ पे डॉट दिख रहा है। तो ऐड जो है हमारा परफेक्टली कंप्लीटेड है और ये ऐड है ट्रैफिक। दूसरे ऐड में कोई ख़ास फ़र्क नहीं होता, उसमें भी नॉर्मली ट्रैफिक की जगह हमें एंगेजमेंट या सेल्स कन्वर्जन लिखना होता है, बाकी मोस्टली चीज़ें सेम होती हैं। बाकी नेक्स्ट वीडियोज़ में हम आपको engagement ads, lead generation ad भी दिखाएंगे। हमने इस वीडियो में सीखा कस्टम कन्वर्जन कैसे सेटअप करते हैं, कौन-कौन से यूआरएल का कस्टम कन्वर्जन करना होता है और बाकी का सारा सेटअप मैंने आपको दिखाने की कोशिश की। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। इस वीडियो को आप एक से दो तीन बार देखें, आगे पीछे करके देखें, शुरू से देखें, और जो भी क्वेश्चंस हैं प्लीज़ मुझे ईमेल करें connect at the rate career building school dot com, या आप कम्युनिटी के अंदर भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। कम्युनिटी में भी आपका स्वागत है। और ये ऐड के दौरान मैंने स्पोकन इंग्लिश कोर्स को प्रमोट किया है। अगर आप इंग्लिश सीखना चाहते हैं, अच्छी कम्युनिकेशन करना चाहते हैं अपनी, तो you can also join this course. Thank you very much, most welcome, see you in the next video.